Hello friends, my name is Mahipal Singh. I welcome you on YouTube channel Guidely. So आज जो आपको मैं क्वेश्चन कराने वाला हूँ वो time and work का एक बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तभी आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे, अदरवाइज आपको टाइम लग सकता है। मैं डिफिकल्ट क्वेश्चन की बात नहीं कर रहा हूँ, बट हाँ यहाँ पर लॉजिक अपनाने की बात की जा रही है, तो लॉजिक अगर आपके क्लियर होंगे फिर जल्दी सॉल्व कर पाएंगे, राइट? अदरवाइज आपको काफी टाइम लग सकता है। तो देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Aman, Baman, Chaman together can do a work in D days. When work is complete, it is found that Aman has done 40% of the work. Aman alone can do the whole work in 2D plus 3 days. The if the efficiencies ratio of Chaman and Baman is five is to one. Then in how many days Chaman alone can do the same work? और उसी काम को अगर चमन अकेले करेगा तो कितने दिन में उस काम को कंप्लीट कर सकता है। आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को एक बार सॉल्व जरूर करना, उसके बाद आप सॉल्यूशन देखना तो आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अगर आपने टाइम ज़्यादा लिया था तो क्यों ज़्यादा लिया था वो पता लग जाएगा, अगर आपने कहीं गलती की तो वो पता लग जाएगी, या फिर अगर स्टार्टिंग में ही आपने कोई गलती कर दी तो कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए था और किस तरीके से दिमाग में इस क्वेश्चन के बारे में सोचना चाहिए था, क्या लॉजिक लगना चाहिए था, वो सब आपको क्लियरली समझ में तब आएगा जब एक बार पहली बार आप अटेम्प्ट करेंगे, राइट। चलिए मैं सीधे इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन की तरफ आपको ले चलता हूं। सो चमन और बमन की एफिशिएंसी का रेशियो, यहां पर मैं चमन और बमन की एफिशिएंसी का रेशियो लिख लेता हूं। चमन और बमन की एफिशिएंसी है फाइव is to one, ये क्या है, इनकी एफिशिएंसी का रेशियो है। और आपको दे रखा था कि जब काम खत्म हो गया, it is found that Aman has done forty percent of the work, और जो टोटल वर्क था उसमें से 40% काम तो इसने किया, तो अगर अमन ने टोटल मिला के 40% वर्क किया तो बाकी चमन प्लस बमन ने टोटल मिला के कितना काम किया, 60%। तो जो भी नंबर ऑफ यूनिट्स, अगर हम 100 यूनिट मानते हैं तो 40 यूनिट इसने किया, 60 यूनिट इसने किया, तो हम इसको ये बोल सकते हैं ना कि इनका जो काम है, जो इन्होंने इंडिविजुअल काम किया टू इज टू थ्री के रेशियो में, चमन और बमन दोनों ने मिलकर जो काम किया वो 3 यूनिट के बराबर है। अब आप देखिए चमन एक दिन में 5 यूनिट करता है, एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है 5 यूनिट, और बमन कितना करता है 1 यूनिट, तो दोनों मिला के एक दिन में जो काम करते हैं वो करते हैं 6 यूनिट, राइट। अब ये जो 6 यूनिट काम हो रहा है वो इसी का रेशियो तो है। अगर इस 3 यूनिट का मतलब 6 है तो इस 2 यूनिट का मतलब क्या होगा, 4। तो अमन एक दिन में आपका 4 यूनिट काम करता है, ये डायरेक्टली आप यहां से बता सकते थे कि अगर चमन और बमन मिलके 6 यूनिट काम कर रहे हैं।
राइट। और वो टोटल वर्क जो है वो टू इज टू थ्री के रेशियो में है, तो ये थ्री यूनिट किसको रिप्रेजेंट करता है, छह यूनिट को, तो ये दो यूनिट किसको रिप्रेजेंट करता होगा, चार यूनिट को। दैट मीन्स यहां से आपको डायरेक्टली अमन, चमन और बमन की एफिशिएंसी निकल के आ जाती, राइट। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए ये एफिशिएंसी क्या होता है, एक दिन का काम होता है। अब आपको ये दे रखा था कि two D plus three days Aman ने पूरा काम किया, Aman alone can do the same work in two D plus three days. तो two D plus three days में अगर आप एक दिन के काम का मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो ये टोटल वर्क हो जाएगा ना, number of days into efficiency का मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, टोटल वर्क होता है। ऐसे ही अगर ये सारे मिलके करते हैं तो यहाँ पर बोला गया था डी डेज में होगा, तो सारे मिलके करेंगे तो काम कितना करेंगे एक दिन में, four plus five plus one, यही तो वाला पार्ट चल रहा है। तो अब आप देखिए यहाँ पर क्या हो गया आपके पास, eight D plus twelve is equal to ten D, तो आपके पास यहाँ पर हो गया two D is equal to आपके पास आ गया ट्वेल्व, तो डी आ गया सिक्स। तो यहाँ से डी की वैल्यू आपकी डायरेक्टली एक छोटे से इक्वेशन में आ जाती। तो अगर आपने ये लॉजिक अप्लाई कर लिया होता ना, अगर आपने ये लॉजिक लगा लिया होता ना कि ये जो टू इज टू थ्री का जो रेशियो है ये इनके इंडिविजुअल काम करने का रेशियो है, तो टू इज टू थ्री इन्होंने टोटल मिला के जो काम किया, कितने यूनिट कितने यूनिट काम किया उसका रेशियो था, और ये हर एक दिन में छह यूनिट काम कर रहे थे, राइट। तो तीन ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है थ्री, थ्री किसको रिप्रेजेंट कर रहा था, छह यूनिट को, क्योंकि दोनों ने मिला के छह यूनिट काम किया, और ये टू किसको रिप्रेजेंट करेगा फिर फोर को। यही आपको देखना था, बाकी इन दोनों से ये डी की वैल्यू निकल के आ जाती। अब आप देखो कि डी की वैल्यू अगर सिक्स आ गई है तो अमन अकेले कितने दिन में काम को खत्म करेगा वो आपको पता लग गया होगा, फिफ्टीन डेज में करेगा, क्योंकि टू डी प्लस थ्री था। ये तो हमें निकालना नहीं था, अगर निकालना होता तो ये डायरेक्टली आ जाता। अब देखिए टोटल वर्क भी आपको पता लग जाएगा, अमन एक दिन में चार यूनिट काम करता है और पंद्रह दिन टोटल आ गए हैं, तो टोटल वर्क भी आ जाएगा आपका। टोटल वर्क आप यहां से आराम से निकाल सकते थे, या तो आप ऐसे कहते फिफ्टीन इंटू फोर करके सिक्सटी निकालते, और ये भी कर सकते थे कि सब मिलके छह दिन में कर रहे हैं और सब मिलके एक दिन में दस यूनिट काम करते हैं, तो सिक्सटी यूनिट काम हो जाता। तो अगर ये काम चमन को करना है अकेले तो कितने दिन में होता, तो सिक्सटी डिवाइड बाई फाइव, फाइव से डिवाइड क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि स्टार्टिंग में ही हमने कहा था कि चमन और अमन बमन की एफिशिएंसी का रेशियो फाइव इज टू वन है, टोटल दोनों का सिक्स था, तो यहाँ पर ये हर दिन में पांच यूनिट करता है, तो आंसर क्या आ जाता है आपके पास, ट्वेल्व डेज। तो आपको दिख गया होगा कि क्वेश्चन बहुत आसानी से हो सकता था, बट अगर आपको लैंग्वेज समझ में आती तो आसानी से होता, अदरवाइज क्या होता, आपके लिए क्वेश्चन डिफिकल्ट हो सकता था। आई होप क्वेश्चन आपको बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा, बट जैसा मैंने कहा इसकी लैंग्वेज कॉम्प्लिकेटेड थी, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था। आपको लैंग्वेज को समझना था और आपके दिमाग में कॉमन सेंस अप्लाई करना था।
हमारी टीम ने एक वीडियो कोर्स लॉन्च किया है जो कि आपका बहुत ही अच्छा और बेहतरीन वीडियो कोर्स है, जिसमें आपको हर एक टॉपिक पर वीडियोस अवेलेबल है, उन पर पीडीएफ्स हैं प्रैक्टिस के लिए, उनकी क्विज कराई जाती है आपको सीक्रेट टेलीग्राम ग्रुप में, राइट। वीकली डाउट सेशंस होते हैं, लाइफ टाइम वैलिडिटी है आपकी, प्रीवियस ईयर पेपर्स के रिकैप है और इसमें टेस्ट सीरीज भी इंक्लूडेड है and this only cost 1499। So अगर आप बैंक का पेड कोर्स लेना चाहते हैं ना, तो इससे अच्छा कोई कोर्स हो नहीं सकता और इससे, इससे कम पैसे में आपको इतनी क्वालिटेटिव चीजें आपको कोई प्रोवाइड नहीं कर सकता, राइट। अगर आपको कोई इससे रिलेटेड इंक्वायरी करनी है तो आप फोन कर सकते हैं और ईमेल लिख सकते हैं, आपका रिप्लाई किया जाएगा। वीडियो को जरूर शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, आपके फ्रेंड्स को भी यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। Thank you, bye bye and take care.